Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो मेरे इस चैनल पे पहला ये छोटा सा राइड वीडियो होगा। हम जाने वाले हैं एक शोरूम में, तो चलिए मैं वीडियो में ही आपको दिखाता हूँ कि हम किस शोरूम में जाने वाले हैं।
तो भाइयों और जेंटलमैन, आप आ चुके हैं Yamaha के showroom V R enterprise Asansol में। आप इसको गूगल मैप पे we are enterprise लिख के भी सर्च कर देंगे तो आपको डायरेक्शन मिल जाएगा। नौजवानों के दिलों पे राज करने वाली बाइक से आपको रूबरू करवाते हैं। तो चलिए चलते हैं शोरूम के अंदर। तो ये है Yamaha की mt fifteen, जिसको लेने की इच्छा सबको होती है। लोगों को इस बाइक में जो चीज़ पसंद है वो है इसका लुक। तो चलिए हम इसके लुक के बारे में बात कर लेते हैं। आपके सामने जो बाइक पेश है ये न्यू कलर वेरिएंट में पेश है। इससे पहले इसके दो कलर हुआ करते थे, डार्क मेट ब्लू और एक मेटेलिक ब्लैक। इसमें और एक न्यू कलर आ चुका है, तो अब आपको ये बाइक तीन कलर वेरिएंट में देखने को मिलेगा। इस बाइक को देख के आपको प्रीमियम बाइक की याद आ सकती है। इस बाइक में जो आई कैचिंग लुक है वो आता है इसके हेडलाइट से। इस बाइक की हेडलाइट को देख के आपको हॉलीवुड मूवी ट्रांसफार्मर की याद आ सकती है। आपको इसके हेडलाइट में एल ई डी मिलेगा और साथ ही इसके टेल लाइट की बात की जाए तो इसमें भी आपको एल ई डी मिलेगा, जो काफ़ी इसको प्रीमियम बनाता है। आप ये जो बाइक देख रहे हैं ये स्पोर्ट नेकेड बाइक है। और साथ ही बात की जाए इसके वेट की तो इसका वेट एक सौ अड़तीस के जी है। इस बाइक में सिक्स स्पीड गियरबॉक्स दिया गया है। अब बात की जाए इस बाइक की व्हील्स की, इसके रियर व्हील्स का साइज़ जो है चार सौ इकतीस पॉइंट आठ एम एम है, जो न्यू कलर वेरिएंट में है। और फ्रंट व्हील में भी आपको सेम साइज़ और सेम कलर देखने को मिलेगा। Yamaha fifteen में एक सौ पचपन सी सी का लिक्विड कूल इंजन दिया गया है, जो दस हज़ार आर पी एम पे अठारह पॉइंट पाँच पी एस का पावर जनरेट करता है और साढ़े आठ हज़ार आर पी एम पे न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है।
तेरह पॉइंट नौ।
इस बाइक में स्लिपर क्लच लगाया गया है और इस बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ सत्तर एम एम है।
Yamaha M T fifteen में आपको फुल्ली डिजिटल कंसोल देखने को मिलेगा। इसके कंसोल में बहुत सारे इंफॉर्मेशन इंडिकेटर दिए गए हैं, जैसे कि इसमें gear indicator, R P M indicator, trip का भी दिया गया है। और इसमें एक चीज़ नया ऐड किया गया है, side stand cut off switch. अगर आपका स्टैंड नीचे रहेगा तो यहाँ पे इंडिकेट करेगा। और इसमें आपको ए बी एस का भी लाइट दिया गया है। इस बाइक के कंसोल में आप इसके किलोमीटर को भी देख पाएंगे, स्पीड को भी देख पाएंगे और फ्यूल की कैपेसिटी को भी देख पाएंगे। इस बाइक में आपको दस लीटर की फ्यूल कैपेसिटी आती है। हमने इस बाइक पे बैठ के इसके सीट और इसके हैंडलिंग को काफ़ी कंफर्टेबल पाया है। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस लॉक के पास में कैप दिया गया है जो इसको डस्ट से बचाता है। तो आप यहाँ से बाइक की सीट को खोल सकते हैं, जो काफ़ी यूनिक तरीके से लगाया गया है। इस बाइक के फ्रंट में सिंगल चैनल ए बी एस दिया गया है। इस बाइक के फ्रंट सस्पेंशन में टेलीस्कोपिक फोर्क लगा हुआ है। अब हम आपको इस बाइक की साउंड को सुनाते हैं। हम अपने कैमरे के माइक को इसके नज़दीक लेके जाते हैं। तो आपने देखा, जब मैं कैमरे के माइक को साइलेंसर के नज़दीक लेके जा रहा हूँ तो ये साउंड काफ़ी लाउडली लग रहा है, पर अगर हम थोड़ा सा माइक को दूर करते हैं तो आप पाएंगे कि Yamaha ने mt fifteen के इंजन में कितना अच्छा काम किया है। काफ़ी रिफाइन साउंड आता है, इसके इंजन का साउंड काफ़ी रिफाइन आता है। एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, थोड़ा सा टॉपिक से अलग है पर मुझे बताना ज़रूरी लगा। जब मैंने यहाँ पर स्टाफ मेंबर से बात किया तो मुझे यहाँ के स्टाफ मेंबर काफ़ी फ्रेंडली लगे।